गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे वर्कशीट नंबर 74। सब्जेक्ट आपका सामाजिक विज्ञान है। सामाजिक विज्ञान में हम इकोनॉमी पढ़ रहे हैं, यानी कि अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं। कक्षा आपकी दसवीं है और डेट है नाइनटीन्थ Jan. तो बच्चा जो ये क्वेश्चन पुनरावृत्ति में आपके आ रहे हैं, इनको अच्छे से याद भी आपको करना है। याद करोगे तभी आप पेपर में लिख पाओगे। अब बहुत कम टाइम बचा है आप लोगों के पास, मई में पेपर, तो मई तो समझ लो, जनवरी तो गया, ठीक है, कितने ही दिन रह गए, दस दिन मुश्किल से रह गए। अब बचा मई, ठीक है, तो फरवरी, मार्च और अप्रैल, तो ये मुश्किल से आपके पास अस्सी या नब्बे दिन हैं। तो इनको ठीक है अच्छे से पढ़ लो, बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, तभी आपके मार्क्स आ पाएंगे। तो याद करना स्टार्ट कर दो अब चीज़ों को, ठीक है। वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? तो चलिए हमारे दस क्वेश्चन हैं जो आपको लिखने हैं, तीन या फिर पाँच अंकों के। जो इस क्वेश्चन का आंसर तीन अंकों में आ रहा है उनको तीन अंकों में लिखिए, मतलब, और जो पाँच अंक का है वो पाँच अंक में लिखिए। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? विदेशी व्यापार एवं निवेश के माध्यम से विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्थाओं के एकीकरण को ही वैश्वीकरण कहते हैं। इसमें संपूर्ण विश्व एक बाजार बन जाता है और वैश्वीकरण में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो समझने के लिए आपको थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा। ग्लोबलाइजेशन इसका मतलब है कि जैसे हम अपना सामान आ, किसी और देश में लेकर जाते हैं, कोई हमारा सामान आ, किसी जैसे चाइना के जो फ़ोन वगैरह हैं यहाँ पर हम ख़रीदते हैं, दूसरी गूगल जो एप्पल के फ़ोन है वो यहाँ ख़रीदते हैं, तो वो किस वजह से पॉसिबल हो पाया है? वैश्वीकरण के वजह से पॉसिबल हो पाया है, ठीक है। विश्व व्यापार संगठन क्या है, इसके क्या क्या कार्य हैं, इसकी क्या कमियां हैं। विश्व व्यापार संगठन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाने के उद्देश्य से बनाया गया है। एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में की गई थी। इसका प्रमुख कार्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से संबंधित नियमों को निर्धारित करना, इन नियमों का पालन कराना। कमियां क्या क्या हैं? विश्व व्यापार संगठन की कार्य प्रणाली में पारदर्शिता का अभाव है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है। यद्यपि विश्व व्यापार संगठन सभी देशों को मुक्त व्यापार की सुविधा देता है, परंतु वास्तविकता विकसित देशों को अनुचित तरीके से व्यापार अवरोधक को बरकरार रखते हैं, जबकि विकासशील देशों को व्यापार अवरोधकों को हटाने के लिए विवश किया जाता है, ठीक है। ये अमेरिका और भारत के साथ हो चुका है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां क्या होती हैं? बहुराष्ट्रीय कंपनियां किस प्रकार उत्पादन पर नियंत्रण करती हैं? बहुराष्ट्रीय कंपनियां वो होती हैं जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण तथा स्वामित्व रखती हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियां कई प्रकार से उत्पादन पर नियंत्रण करती हैं, जैसे स्थायी कंपनियों के साथ साझेदारी करके, स्थायी स्थानीय कंपनियों को खरीदकर, छोटे उत्पादकों को उत्पादन का ऑर्डर देते हैं, फिर अपने ब्रांड के नाम से ग्राहकों को बेचते हैं, ठीक है। मान लो क्या है कि छोटे उत्पादकों से प्रोडक्ट बनवा लेंगे, फिर उनको अपना ब्रांड का नाम देंगे, तो इस इस तरीके से ये काम करती हैं। तो अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर पे। निवेश क्या होता है? ये विदेशी विदेशी निवेश से किस प्रकार भिन्न है?
परिसंपत्ति जैसे भूमि, भवन, मशीन और अन्य उपकरणों की खरीद में व्यय की गई मुद्रा को निवेश कहते हैं, जबकि बहुराष्ट्रीय कंपनी द्वारा किए गए निवेश को विदेशी निवेश कहते हैं। ठीक है, व्यापार और निवेश पर कई देश व्यापार अवरोधक क्यों लगाते हैं? व्यापार और निवेश पर कई देशों द्वारा व्यापार अवरोधक लगाने के निम्न कारण हैं। पहला, विदेशी व्यापार को नियमित करने के लिए, यह निर्धारित करने के लिए कि देश में किस प्रकार की कितनी वस्तु आयात आयातित होनी चाहिए, स्थानीय उत्पादकों और उत्पादकों को प्रोत्साहित करने के लिए। ठीक है, अब बात आती है उत्पादकों में होने वाली प्रतिस्पर्धा किस प्रकार की, किस प्रकार उपभोक्ता को फ़ायदा प्रदान करती है, किन्हीं पांच का वर्णन कीजिए। उत्पादकों में होने वाली प्रतिस्पर्धा से उपभोक्ता जो होते हैं, उपभोक्ता कौन होते हैं, कंज्यूमर जो होते हैं, को कम कीमत पर वस्तु मिलती हैं। इससे उपभोक्ताओं को उत्पाद के ज़्यादा विकल्प मिलते हैं, उपभोक्ताओं को बेहतर सेवाएं मिलती हैं, वस्तुओं और उत्पादकों की बेहतर क्वालिटी मिलती है। प्रतिस्पर्धा बढ़ने से कंपनियां अधिक से अधिक निवेश करती हैं, जिसकी वजह से आसपास बाजार विकसित होते हैं। नेक्स्ट है, वैश्वीकरण की प्रक्रिया में सहायक घटकों का वर्णन कीजिए। वैश्वीकरण की प्रक्रिया में सहायक घटक निम्नलिखित हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियां, प्रौद्योगिकी, व्यापार और निवेश नीतियों का उदारीकरण, विश्व व्यापार संगठन जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन। उदारीकरण की प्रक्रिया को भारत ने किस प्रकार अपनाया? भारत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत उन्नीस सौ चौरासी एवं उन्नीस सौ पचासी की औद्योगिक नीति से प्रारंभ हो चुकी थी, लेकिन इस दौर में इसे पूरे तरीके से नहीं अपनाया गया था। भारत में आर्थिक सुधारों की प्रथम एवं व्यापक स्तर पर अपनाए जाने वाली नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की औद्योगिक नीति थी। इस तरह से भारत में उदारीकरण की प्रक्रिया को अपनाया गया। उदारीकरण क्या है? भारतीय अर्थव्यवस्था पर उदारीकरण के किन्हीं पांच प्रभावों का वर्णन कीजिए। सरकार द्वारा व्यापार और निवेश पर लगे अवरोधक तथा पर प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया को उदारीकरण कहते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था पर उदारीकरण के प्रभाव, इससे कृषि क्षेत्र का विकास हुआ, उद्योगों का विकास हुआ, दूरसंचार प्रौद्योगिकी का विकास हुआ, परिवहन सेवाओं का विस्तार हुआ, रोजगार के अवसर उपलब्ध हुए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्वीकरण की प्रक्रिया को प्रोत्साहित करने में प्रौद्योगिकी की क्या भूमिका है? वैश्वीकरण की प्रक्रिया को बढ़ावा देने में प्रौद्योगिकी का महत्वपूर्ण योगदान है। विगत पचास वर्षों में परिवहन प्रौद्योगिकी बहुत उन्नत हुई है। इसने लंबी दूरियों तक वस्तुओं की तीव्रता तीव्रत्र आपूर्ति को कम करने लागत संभव किया है। प्रौद्योगिकी ने इन सुविधाओं को संचार उपग्रह द्वारा सुगम बनाया है। तो ये थी हमारी आज की worksheet. आई होप देखो बच्चा, अब आपको याद करना है, चीज़ें अगर नहीं समझ में आती हैं तो आप comment करके मुझे बताएंगे और इस वीडियो को आप थाउजेंड लाइक्स तक पहुंचाएंगे। Thank you, have a nice day. Channel को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोज़ को लाइक कीजिएगा। Thank you, may God bless you.